नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 20 मार्च दिन सोमवा खब्रों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार बीर्ट एंट्रंस एक्जाम के लिए आज अप्लाई करने का अंतिम दिन खुस खबड़ी अब बसों में दूसरे राज्यों में जाना होगा असान प्रदूसर से रिबटने के लिए बिहार सरकार ने उठाई यह कदम प्रदेश के इंजलों में बारिश होने की संभावना दूसरा वंडे 10 विकेट के साथ आउस्ट्रेलिया के नाम अब चर यह बरते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से ASRB ने 155 पदों के लिए निकाली भरती अधिसूशना Agricultural Scientist Recruitment Board के द्वारा Specialist वो सीनियर टेकनिकल ओफिसर समीट आदी के कुल पदों को मिलाकर 155 पदों पर भरती के लिए रिक्रूट में नोटिफिकेशन जारी किया गया है इस भरती के लिए उमिद्वार अधिकारिक वेबसाइट पर जाकर 10 अप्रैल 2023 तक आवेदन कर सकते हैं इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो मिद्वारों के पास मानता प्राप्त विशुविद्याले से संबंधत विशह में पोस्ट ग्रैजुशन डिग्री एवं अन्य निर्धायत पात्रताई होनी चाहिए एक चोक और योग्यमिद्वार एग्रिकल्चरल साइंटेस्ट की रिक्रूट्मेंट बोर्ट की आधिकारी के वेबसाइट www.asrb.org.in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं खुश खबरी अब बसों से दूसरे राज्यों में जाना होगा असान बसों का परचालन सुगम बनाने को लेकर व्यापक रूप से बिहार में पॉलिसी तैयार की जारी है तैय है दूसरे राज्यों में या बिहार के एक जिले से अने जिलों में आसानी से लोग बसों के द्वारा आवागमन कर सकें इसके लिए बिहार में बसों का परिचालन शुरूप किया जाएगा परिवन विभाग द्वारा तै किया गया है कि बस के सुधा आने वाले पांस सालों में बिहार के हर जिलों में या आने राज्यों में जाने के लिए आसानी से मिल जाए लोगों को सहज रूप से बस मिल सके इसके लिए 2000 से भी अधिक बसू के पडिचालन का निर्नाय पडिवहन विभाग द्वारा रखा गया है इससे लेकर एक उचस्तर की बैठक विभागी अस्तर पर भी की गई है विहारी पहचान में आज हम बात करेंगे जानकी वल्लब सास्त्री के बारे में आशारे जानकी वल्लब सास्त्री हिंदी वस संस्कृत के कवी लेखक एवं आलोचक थें उन्होंने 2010 में पदमश्री सम्मान लेने से बना कर दिया था इसके पुर्व 1994 में भी उन्होंने पदमश्री नहीं स्विकारी थी वे चायावदतर काल के सू विख्यात कवी थे उतरप्रदेश शरकार ने उन्हें भारत भारती पुरुसकार से सम्मानित किया था आचारे का काविश संसार बहुत विविद और व्यापक है वे थोड़े से कवियों में रहे हैं जिनने हिंदी कवीता के पाटकों से बहुत मान सम्मान मिला है प्राडम में उन्होंने संस्कृत में कवीताएं लिखी फिर महा कवी निराला की प्रेड़ना से हिंदी में आई सास्वी मूर्त गरीदकार है और इनके गीतों में छायावादी गीतों के ही शंसकार शेश है विविद वर्णी रसभावों में संक्लित कोई डेर हजार गीतों का प्रण्यन इनोंने किया है परंपरागत दर्शन संबीदन और भासा संनर्मित ये गीत उत्तर छायावाद यूग के गीतों में अपना विसिस्ट स्थान रखते हैं और इनका अपना अलग-अलग आकर्शन है संस्क्रीत कविताओं के प्रथम संकलन काकली के प्रकाशन के बाद तो इन्हें अभिनव जयदेव कहा जाने लगा जमीन के रजिस्ट्री में हेरा फेरी करने वालो पर इस महीने से होगी बड़ी कारवाई पिहार में जमीन रजिस्ट्री के दोरान हेरा फेरी करने वालों पर विवागिये सकती तेज हो गई है पतादी कि प्रमंडल इस्तर पर तैनास सहायक महारणिक्छा को 31 मार्स से पहले चालू वीतिय वर्ष में हेरा फेरी कर राजश्वत चोड़ी करने के सभी मामले के निप् व्यक्ति जिन्होंने रजश्वत चोड़ी किया है उनके खिलाफ जिर्मानी की तैकी गई राशी 31 मार्स से पहले जमा कराएं बता दे कि जर्मानी की तैकी गई राशी आर्ट से 10 प्रतिसफ है तमिलनाडू फेक वीडियो वारल मामले पर मुझपरपूर में युवक गिरफतार बीते दिन मुझपरपूर जिले में तमिलनाडू फेक वीडियो मामले को लेकर पहली गिरफतारी हुई है बता दे कि उपिंदर शेहनी नाम के व्यक्ति को जले के सदर थाना छेतर से तमिलाडू पुलिस और जिला पुलिस द्वारा ग्रफतार किया गया है गिरफतारी के बाद उसे कोट में पेश किया गया है मोवाइल से तमिलाडू में बिहार मजदूरों पर हंसा के फेक वीडियो को उमेश शहनी के मोवाइल से बारल करने का आरोप लगा है मिले जानकारी के नुसार उपेंदर शेहनी को मजहौली रामदास स्थित कोल्ड स्टोरिस से पुलिस द्वारा गिरफतार किया गया है ऐसी बास सामने आई है कि उमेश वीडियो वारल करने के बाद मुझपरपुर वापस आ गया था और इसी कोल्ड स्टोरिस में वह काम कर रहा था तैश्वी यादव ने नितन गड़करी को पत्र लिख किया अनुरोत इसके साथ ही तैश्वी यादव ने नितन गड़करी से अनुरोत करते वे कहा कि नेशनल हाईवे 107, नेशनल हाईवे 77, नेशनल हाईवे 19 और नेशनल हाईवे 83 के निर्मान कारी को जल से जल पूरा करा दिया जाए बेहार बिरेट इंटरेंस एकजाम के लिए आज अपलाय करने का अंतिम दिन पैसे चातर जो बिहार के सरकारी कॉलेजों के बिएड कोर्स में अडमिशन लिना चाहते हैं बताते कि आज का दिन उनके लिए बिहार बिएड एंट्रेंस एक्जाम के लिए अपलाई करने का अंतिम दिन है यानि कि आज 20 मार्ट तो 2030 को आविदन प्रक्रिया बंथ हो आपके जानकारी के लिए बता दी कि आविदन करने के एक्छोक और योग्यमिद्वार आई एडमिट कार्ट जारी करके परिक्षा के लिए बुलाया जाएगा 2006 से ही ब्रस्ट आरोप सरकारी कर्मियों के मामले लंबित बिहार में विभागे काडवाई या मुकद्मा लगभग 4,700 नियमिस सरकारी कर्मियों पर चल रहा इन सरकारी कर्मियों में विभाग से लेकर जिला और प्रखंड अस्तर तक के कारयाले के कर्मी है बता दे कि साल 2006 के सूची में वैसे कर्मी जिन पर किसी भी तरह के आरोप को लेकर विभाग ये कारवाई या मुकदमा चलाया जा रहा था उन सभी के नाम है बता दे कि ये कारवाई उन पर चल रही है जिन कर्मियों ने अपने पद का दुरूपियों किया हो घूस लेते पकड़े गए हो या जन पर आई से अधिक संपत्ति के मामले दर्ज हो कारवाई चलने के ही दोरान लगभग 15 से 20% कर्मी ऐसे भी है जिनकी सेवा निवरती हो नहीं पहुँच पाने के कारण मामले अभी कोर्ट में ही है बिहार का कश्मीर कहे जाने वाला जल प्रपात का कोलत का होड़ा विकास बिहार के नवादा जले का जल प्रपात का कोलत का विकास कारे शुरू हो चुका है बता दे कि अब बिहार के कश्मीर के नाम से भी लोग प्रदेश की जारी है कि गर्मी से पहले परेटकों के लिए इसे शुरू कर दिया जाए परेटक इस प्रकृतिक चढ़ने की सुन्दरता को लेकर अक्सर मोहित हो जाते हैं चढ़ने के आसपास कई पुराने जरजर भवन देखने को मिलते थे जिन्हें अब हटा दिया गया है मिले जानकारी के नुसार अनिस्थानों पर महिला और पुरुशों के लिए चेंचिंग रूम आने वाले परेटकों के लिए बैठने की जखा और मंदर आधी का निर्मान आधुनिक सुवधाओं के साथ करवाया जाएगा प्रदेश के इंजिलों में बारिश होनी की संभावना पिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदल गया है बदलते महारात के बीच में अब लोगों को गड़मी से थोड़ी रहत मिली है हाला कि इस दोरान पचुआ हवा का प्रभाव बना रहा है हाला कि विभाग ने यह भी कहा है कि 19-21 मार्स तक बिहार जारखन पर्शिम बंगाल दक्षिन उरीसा के कई हिस्सों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है मौसम विभाग के प्रवानुमान के मताबिक विहार के कई छित्रों में बारिश की चितावनी जारी कर दी गई है पुर्वी चमपारन, पुर्णिया, किशन गंज, भागल पुर में एक से दो अस्थानों पे बारिश होनी की संभावना है प्रदेश के कई छिरों में वजरपात होनी की संभावना है प्रदूसर से निपटने के लिए विहार सरकार ने उठाई यह कदम प्रदूसर्कार दौरा राजय में बढ़ रहे प्रदूसर्ट पर रोक लगाने के लिए अपने इस्तरपर तेजी से कारे किया जारा है जाले द्वारा पैसेंजर गारियों को CNG वा पेट्रॉल में बदलने के लिए भियान भी चलाया जारा है यदि चालक भी पैसेंजर गारियों को CNG में बदलते हैं तो प्रदूशन में कमी आएगी बिताते चले कि स्क्राप पॉलिसी के तहट काबिनेट द्वारा यह ने लिय गया है कि जो गारिया कबार घोशित हो चुकी है उसकी जगह नई गारियों को लेने पर टैक्स में छूट दिया जाए अलर्ट मोड में बिहार पुलिस चापे मारी के दोरां 83 अपरादी हुए गिरफतार डीजेपी आरेस भटी के निर्देश के बाद बिहार पुलिस को इन दिनों काफी अलर्ट मोड में काम करते देखा जा रहा है शोशल मीडिया के जरीए भी पुलिस महकमे की तरफ से मामले शिकायत और निप्टारे हो रहे हैं साथी साथ Most Wanted अपरादी को लेकर हर जगा चापे मारी करने की खबर भी आ रही है चापे मारी वाली कारवाई के बीच ही नवादा पुलिस द्वारा एक बड़ी चापे मारी की गई है कई मामलों के 2-3-3 अपरादियों को पुलिस द्वारा एक साथ ही अरिस्ट किया गया है दरसल सभे जिलों के पुलिस अधिक्छकों को अपने अपने अलाकों में राजे के डीजी प्यारस भट्टी द्वारा Most Wanted अपराधियों की लिस्ट बना कर उन्हें गिरफतार करने का नर्देश दिया गया था आरिस्ट होने के बाद रोया मनीश कशप तमिलाडू में बिहारी मजदूरों के कथित उत्पीरन वा हिंसा भरकाने वाली सूचना और फेक वीडियो वा तस्वीरों को सोचल मीडिया पर फैलाने के आरोप में फरार मनीश कशप EOU की हिरासत में है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मनीश कशप ने मीते सनिवार को जगदीशपूर ओपी थाने में खुद को सरेंडर किया था जिसके बाद EOU की टीम मनीश कशप को लेकर पटना आ गई थी वहीं अब मनीश कशप का एक वीडियो काफी तेजी से बारल हो रहा है जिसमें वह पुलिस के हिरासत में गारी में बैठे ही नजर आ रहे हैं इसके साथ ही इस दौरान उनके आँखों से आसु भी बैढ़े है इसके साथ इस वीडियो में यह भी देखा जा रहा है कि कुछ समर्थ गारी में हाथ डाल कर मनीश कशप से कहते नजर आ रहे हैं कि हिम्मत मतार ये आप जान देने वालों में से हैं रमजान पर मुस्लिम कर्मियों को मिले छुट्टी पर भढ़के गिरेडाच मुखे मंतरे नितीज कुमार के दौरा रमजान के महीने में बिहार सरकार के सभी मुश्लिम करमचारियों और अधिकारियों को एक घंटे पहले कारयाले आने और नर्धारी समय से एक घंटे पहले कारयाले चोड़नी की अनुमती को लेकर इन दिनों राजनिती गर्माई हुई है पता दे कि सरकार के इस फैसले पर किंद्रिये मंतरे गिरा सिंग के द्वारा ट्वीट कर सरकार पर हमला बोला गया है कि क्या वोट के खातेर निती सरकार के नदितु में बिहार इसलामिक स्टेट की ओर बढ़ गया है जहां से मांचल के स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी रमजान पर विशेश सुधा दी जाती है और राम नमी की छुट्टी रद कर दी जाती है बिहारी परेटन में आज हम बात करेंगे खुदा बक्स ओरियेंटल लाइबरेरी के बारे में पटना में इस सिथ खुदा बक्स ओरियेंटल पबलिक लाइबरेरी अर्भी, फार्सी, उर्दू, पांडू, लीपियों और मुगल, राजपू, तुर्की, इरानी और मध्य एशियाए स्कूल के दुरलब चित्रों के प्रमुक भंडारों में से एक है लाइबरेरी लैन और इंटरनेट कनेक्टिविटी के साथ इमेल सुधाओं से लैस है माभारती के एक महांतम पुत्र खुदा बक्स के द्वारा 1891 में इस लाइबरेरी के स्थापना की गए 1969 में 1969 में संसत के एक अधिनियम द्वारा लाइबरेरी को राश्य महत्वे के संस्थान का दरजा प्राप्त हुआ जुलाई 1970 से यह भाराज सरकार द्वारा गठित एक बोर्ड के शाषन के तहत स्वायता संस्थान के रूप में काड़े कर रही है इसके सम्रद संग्रह में मौजूद अमुले पांडूली प्यूद दुरलब मुदरित पुस्तकों और मुगर राजपूत तुर्की इरानी और मध्य एशियाए स्कूल के मूल चीतरों के कारण यह पुस्तकाले दुनिया भर में ख्याती लब्ध है यह एक उत्कृष्ट सोध पुस्तकाले के रूप में उपड़ा है जहां बड़ी संख्या में दुरलब पांडूली प्या मौजूद है जिन में से कुछ बहुत प्रसिद है जल जारी हो सकती है बिहार बोर्ट बारवी रिजल्ट की तारीख होड समय एसा अनुमान लगाया जा रहा था कि बिहार बोर्ट की बारवी कख्चा की बारसिक परिक्छा के परिनाम 18 मार्च को जारी किया सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं किया गया जिसके बाद अब यह उम्मीद की जा रही है कि आने वाले 1-2 दिनों के अंतर में बिहार बोर्ड के द्वारा किसी वक्त भी परिक्षा के परिनामों को घोशित किया जा सकता है इसलिए जो चातर इस परिक्षा में शामिल हुए हैं उन्हें सलाह दी जाती है कि वह बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट बिहार बोर्ड ऑनलाइन.बिहार.gov.in और बिहार बोर्ड ऑनलाइन.com पर अपनी नजर बनाए रखें जानकारी के लिए बता दे कि बिहार बार्वी की परिच्छा एक फरवरी से 11 फरवरी 2023 के बीच आयोजित की गई थी शुशील मोदी ने नितीज से तेरश्वी को पद से बरखास्त करने की कीमाग तेरश्वी आदव से तुरंत इस्तिफे की माँ भाजपा नेता और राजी शभास सांस सुशील कुमार मोदी द्वारा नितीश कुमार से की गई है तरश सुशील कुमार मोदी ने रेलवे में नौकडी के बदले जमीन मामली को लेकर कहा है कि तेरश्वी पर भश्चाचार की मामले हैं इसलिए तेरश्वी को पद से बरखास्त करने की मांग शुशील कुमार मोदी द्वारा की गई है बता दे कि उनके द्वारा यह भी कहा गया है कि यह काड़ेवाही ललन सिंग जोकी जदियू के मौजूदा अध्यक्ष है उन्होंने केंद्रिय जांच एजंसियों के सारे फुकता सबूत उपलब्ध करवाए थे अब 25 मार्च को CBI द्वारा तेरश्वी से पूछताच की जाएगे इस महीने तक तेरश्वी की गिरफतारी तो नहीं होगी लेकिन ऐसा भी नहीं है कि तेरश्वी को कभी भी इस मामने में गिरफतार नहीं किया जाएगा नितीज कुमार को ऐसे आरोपित व्यक्ति को पत से तुरंद बढ़खास्त कर देना चाहिए उपिंद्र कुश्वाहा की यात्रा पर उमेश कुश्वाह का बयान इन दिनों एक तरफ जहां उपिंद्र कुश्वाहा अपनी विराशत बचाव नमन यात्रा में व्यस्त है तो वहीं दूसरी ओर विहार प्रदेश जदिव अध्यक्ष उमेश कुश्वाहा के द्वारा उनके इस यात्रा पर सवाल उठाते वे कहा गया है कि उपिंद्र कुश गंगा जमुनी विरासत को बचा पाएंगे उन्होंने अपने व्यक्तिकत लाप के लिए न केवर मुख्य मंत्रे नितीज कुमार के साथ बल्कि जनता के साथ भी चलावा किया है समाजवाद के जिस विरासत को नितीज कुमार के द्वारा एक नई उचाई देने का कारे किय तो वहीं उपिंद्र कुश्वाहा के दौरा अपने हित के लिए विरासत वचाओ यात्रा किया जाड़ा है। प्रिष्टाचार चरम सीमा पर है। लेकिन मुख्य मंतर नितीज कुमार सत्ता का सुख भोगने में इस कदर व्यस्थ हैं कि उन्हें जनता का दर्द नहीं दिख रहा। कि अगर प्रदीश में भाजपा की सरकार आती है तो प्रदीश में मौजूस सभी अपरादियों के घड़ो पर बुल्डोजर चलाया जाएगा। सीम नितीज को ओवैशी ने मुसल्मानों का सबसे जाता धोखा देने वाला नेता किया करार। AIMIM के सुप्रीमों असुदीन ओवैशी ने बिहार के मुख्यमंत्री पर निशनास साते वे कहा है कि नितीश कुमार ने पहले मूदी से निकाह किया और उसके बाद तलाग की दिया। नितीश ने तेरश्वी से भी निकाह किया लेकिन राज़त को भी ट्रिपल तलाग दे दिया। दरसल उन्होंने यह बाद अपनी जनसभाओं को समबोधित करने के एक रम में कही। ओवैसी अपनी जनसभा किसन गंज के लोहागड और बहादुर गज आती जगों पर कर रहे थे। सभागे तोरान ओवैसी ने अपने निशानी पर सबसे ज़्यादा नितीश कुमार को लिया और उन्होंने मुसल्मानों को सबसे अधिक धोखा देने वाला नेता भी करार द बना कर मैच पर कबजा कर लिया तो वहीं भारतीय टीम 117 रन पर सिमट कर रहे गए आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मिशेल स्टार के द्वारा पांच विकेट चटकाए गए तो वहीं सिन एबोट और नाथन एलिस ने तीन विकेट और दो विकेट अपने नाम किये भा भारत के इतिहास में आज की तारीक है बहत खास दिल्ली के सुल्तान मुहम्मद बिन तुगलक की 1351 में मृत्य हुई दिल्ली सल्तनत पर नादिर शाह ने 1749 में कबजा किया सी एफ एंड्रूज महातना गांधी के साथ सुतंत्रा आंदोलन में शामिल होने 1904 में भारताई 1977 में प्रधान मंत्रे इंद्रा गांधी लोगसभाद चनाओं में पराजित हुई थी गोड़या नाम के चिर्यों को बचाने के लिए 2010 में पहली बार विश्व गोड़या दि 1973 में जन्हु भारतिये अभीनेतरी कंगना रानावत का बारतिये फिल्मों के अभीनेतरी वोग क्रिस्टो का निधन 2011 ग्यारक हुआ। बोजनार नहीं चलाई जा रही अब YouTube music पर कर सकते हैं यह का Google का वीडियो प्लाटफॉर्म YouTube अपने music प्लाटफॉर्म YouTube में कई नए फीचर को जोड़ा है इस नए फीचर में offline music डाउनलोड करने से लेकर YouTube स्टूडियो में podcast बनाने तक की शुधा मिलेगी Google के स्वामित वाले YouTube अपने music अप में एक नया अपडेट जो रहा है जो यूजर्स को हाल ही में प्ले किये गए गानों को Android पर अपने आप डाउनलोड करने की सुधा देता है 925 गूगल की रिपोर्ट के अनुसा recently played songs, option, premium, subscription वाले यूजर गाने के लिए डाउनलोड और stories में दिखाई देगा YouTube ने घोशना की है कि अमेरिके नर्माता अब YouTube स्टूडियो में podcast बना सकते हैं इसके लावा company ने यह भी घोशना की है कि music app में podcast को बहुत जल जोड़ेगी कपे शर्मा ने अपने delivery boy के किरदार को लेकर बताया यहाँ comedian और actor कपल सर्मा ने अपनी फिल्म जिगार्ट में delivery boy का किरदार निभा कर अपने fans का दिल जीत लिया है जिसके बाद हाली में couple सर्मा ने अपने इस करदार को लेकर बताया कि उन्होंने delivery boy के किरदार के लिए कैसी तयारी की थी उन्होंने बताया कि उनसे कहीं लोग पूछते हैं कि वह इस character में कैसे गुसे जिस पर मैं कहता हूँ कि मैं अभी तक इस character से बाहर नहीं निकल पाया हूँ उन्होंने कहा कि मैंने कहीं छोटे छोटे काम किये हैं मैंने कोका कोला में काम किया है फिर मैंने STD, PCO जो आजकल तो नहीं है क्योंकि अब हर जगा mobile आ गया है लेकिन मैंने अपने समय में वहाँ पर भी काम किया है इसके अलावा मैंने कपड़े की factory में भी छोटे मोटे काम किये हैं इसलिए जब मैंने यह कहानी शुनी तो मैंने खुद को इससे connect कर लिया आपकी जानकारी के लिए बता देगी कपल सर्मा की यह फिल्म 17 मार्ज को रिलीज हो चुकी है जो की लोगों को खूब पसंद आ रही है बीतर दिन हमादरा पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें में लिख कर दिया था जिन्होंने हमारा पूछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है रामक खबरों को फैलाने से रोकने के लिए सरकार की ओर से क्या क्या कदम उठाए जाने चाहिए अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी नियूज और साथ ही अगर आप य